हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में Tata Motors and Tata Power के ऊपर। तो दोस्तों आज भी हमको एक बहुत ही दमदार सेशन देखने को मिला TATA MOTORS का। पच्चीस रुपये दस पैसे की तेज़ी हमको देखने को मिली, करीबन 1116 पर जाकर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी और 2% से ज़्यादा आज के दिन भी हमको मूव देखने को मिला। इस हफ्ते के अंदर दोस्तों TATA MOTORS ऑलमोस्ट दोस्तों 13-14% बढ़ता हुआ नजर आया एंड पिछले एक महीने के अंदर तो 17-18% चलता हुआ नजर आ चुका है। तो कह सकते हैं एक बहुत ही दमदार सेशन आज का देखने को मिला और एक बहुत ही दमदार मूव लगातार हमको दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल रहा है TATA MOTORS के अंदर। TATA MOTORS अगर ज़रूर देखा जाए तो इस साल की शुरुआत से देखिए मूव अच्छा दिखाया था, बट एक टाइम आया था जो हम कह सकते हैं जिस जोन में स्टॉक ने पूरा कंसोलिडेशन किया वो जोन ये था, राइट। ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पर स्टॉक जो है वो लगातार नौ नौ सौ रुपये से लगाकर एक हज़ार पचास के बीच में कंसोलिडेट करता रहा, कंसोलिडेट करता रहा। बट उसके बाद जिस तरीके का मूव आपको देखने को मिला है बहुत कम दिनों के अंदर, ये देखिए कंसोलिडेशन की पावर होती है। जब एक कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट आता है आप देख सकते हैं लगातार, राइट, लगातार यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। लगातार कंसोलिडेट करने के बाद दोस्तों स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर आज 1100 के लेवल नजर आ गए। आज अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले वॉल्यूम के बारे में, तो देखिए वॉल्यूम जो नज़र आई है कुल मिलाकर आज के सेशन के अंदर वो 212 लाख शेयर्स की आपको वॉल्यूम देखने को मिली है, राइट। इसके साथ ही जो डिलीवरी का परसेंटेज है वो 50% है। अभी 50% डिलीवरी देखिए कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है, बहुत अच्छी डिलीवरी हमको देखने को मिली है। आज at the end of the day करीबन दोस्तों 118.30 जो इसकी एग्जैक्ट क्लोजिंग प्राइस है, यहाँ पर 13,865 ऑर्डर्स आपको देखने को मिलेंगे जो बायर साइड पर है, राइट। तो बंद ज़रूर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो जो 3.30 पर लेवल चल रहा था उससे ऊपर वो, उसके बावजूद भी यहाँ पर आपको बायर्स देखने को मिल रहे हैं। इस पूरे हफ्ते के अंदर दोस्तों अगर आप खुद नोटिस करेंगे तो TATA MOTORS में जो करीबन लो लगा वो 967 का लगा इस हफ्ते, और दोस्तों जो हाई लगा वो one zero one one two zero का लगा और ओवरऑल 1120 के पास ही जाकर दोस्तों शेयर बंद हुआ है। आ, इस हफ्ते जैसा मैंने कहा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो देखने वाली कौन सी थी, वो थी दोस्तों वॉल्यूम। अगर आप वॉल्यूम देखेंगे तो 23 जुलाई से एक वॉल्यूम के संकेत दिख रहे थे कि लगातार बढ़ रही है। 1 करोड़ वॉल्यूम हुई, उसके अगले दिन ऑलमोस्ट दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो वॉल्यूम का डेटा आया फिर वो 1 करोड़ 14 लाख का हुआ। कल के सेशन में 3 करोड़ 27 लाख शेयर्स की ट्रेडिंग देखने को मिली और आज दोस्तों 2 करोड़ 12 लाख शेयर्स हमको ट्रेड होते हुए नजर आए। तो तेज़ी के साथ साथ वॉल्यूम का बढ़ना ये संकेत होता है कि नो डाउट स्टॉक के अंदर जो मूव आ रहा है वो सिग्निफिकेंटली बढ़िया आ रहा है। कल देखिए जो तेज़ी के कारण हुआ क्या, स्टॉक ने 4 ट्रिलियन यानी बेसिकली 4 लाख करोड़ की जो वॉल्यूम, जो मार्केट कैप है स्पेसिफिकली वो कंपनी ने टच करी और ये सबसे पहली कंपनी हो गई है जिसका 4 लाख करोड़ का दोस्तों बेसिकली मार्केट कैप जो है वो हो चुका है, राइट, ऑटो कंपनी है। सो अपने आप में आप समझ सकते हैं कि जिस तरीके का मूव आया उसके पीछे कितनी बड़ी वजह थी और अब जो मार्केट कैप है 4 लाख करोड़ का हो गया। एग्जैक्ट मार्केट कैप आपको बताता हूँ, एग्जैक्ट मार्केट कैप जो अब कंपनी का है वो है दोस्तों ऑलमोस्ट 4,11,000 करोड़, बिकॉज आज का मूव भी काउंट अगर हम करें तो 4,11,000 करोड़ के आसपास कंपनी की मार्केट कैप पहुंच चुकी है। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा रनर अप इसने दिखाया और बहुत बढ़िया मूव जो है वो हमको देखने को मिला है, राइट। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि देखिए इन लेवल्स पर करना क्या चाहिए। तो टेक्निकल रिसर्च के किरण जानी जो जेनिम ब्रोकिंग के हैं, उनके द्वारा क्या कहा गया, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो एक एक्सपर्ट का आपको व्यू कंपनी के ऊपर बता रहा हूँ, राइट। सो अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा है कि the stock has been has seen a very good move up move, one can consider buying it at current levels for an upside target of 1150. Keep a strict stop loss at placed at 1040. ये उनकी तरह दोस्तों साफ-साफ कहा गया। तो अभी भी उनको लगता है कि 1150 तक बेसिकली शेयर जा सकता है। नोमुरा की रिपोर्ट निकल कर आई थी जहां पर हम कह सकते हैं ऑलमोस्ट 1300 तक के टारगेट्स दिए गए थे। सो अभी भी देखिए ब्रोकर्स का व्यू पॉजिटिव है, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा TATA MOTORS के अंदर फर्स्ट अगस्त को, जी हाँ फर्स्ट तारीख को कंपनी के नंबर्स आएंगे, यानी अगले हफ्ते कंपनी के रिजल्ट्स आ जाएंगे, फ्राइडे को आएंगे। नंबर्स देखना बहुत दिलचस्प होगा because देखिए जिस प्रकार की तेज़ी हमको देखने को मिल रही है बिफोर रिजल्ट्स, एक्सपेक्टेशंस यही होती है कि फिर रिजल्ट्स अच्छे ही आते हैं। जब शेयर देखिए रिजल्ट से पहले इतना चलता है तो बाजार को थोड़ा बहुत अंदाज़ा रहता है कि हाँ बढ़िया कर सकता है ये और नंबर्स बढ़िया आ सकते हैं। और लगातार देखिए TATA MOTORS के नंबर्स बढ़िया आते हुए नजर आ भी रहे हैं, तो इस बार भी अच्छे नंबर्स ही आएंगे। बड़ा कितने अच्छे नंबर्स आएंगे कि देखने वाली बात रहेगी। ये बात ध्यान रखिए कंपनी की नई गाड़ी भी लॉन्च होने वाली है, सो I think उसको लेकर भी मार्केट पॉजिटिव है, राइट। सो ये चीज़ें हैं जो देखने वाली है, जो बढ़िया कर रहा है। मैं सबसे देखिए सिंपल सी बात है, TATA MOTORS के अंदर एक बहुत अच्छा मूव आ गया तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, पर ये देखना कि कौन से लेवल्स पर आती है, बट आएगी ज़रूर। अब बात करते हैं tata power के ऊपर। तो देखिए tata power के अंदर आज एक अच्छा मूव देखने को मिला और 5% दोस्तों आज एक दिन में tata power चल गया है। Four hundred and forty five rupees पर क्लोजिंग दी है, twenty one point six five rupees आज एक दिन में चलता हुआ नजर आया। लास्ट 5 दिनों में tata power अगर आप देखेंगे तो 6% चला है और एक महीने में 3% के आसपास के रिटर्न दिए। अब tata power में भी मेजरली अगर आपने इस साल के अंदर देखा है तो क्या देखा है, कंसोलिडेशन, बहुत बड़ा कंसोलिडेशन यहाँ पर भी दिख रहा है। लगातार दोस्तों शेयर जो है वो इन लेवल्स पर कंसोलिडेट कर रहा है, बल्कि हम कह सकते हैं इन लेवल्स को क्रॉस नहीं कर पाया। जो इसका 52 हफ्तों का हाई है वो है 464 का, यानी आप कह सकते हैं कि चार सौ पैंसठ रुपये का एक रेजिस्टेंस है। और स्टॉक मेजरली दोस्तों हमको जो ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, जहाँ पर लो भी लगाता है तो वो चार सौ रुपये के आसपास का लगाता है। तो 400 से 465 का जोन है जहां पर स्टॉक दोस्तों लगातार कंसोलिडेट कर रहा है। अब आज की तेजी में सबसे पहले तो बात करते हैं वॉल्यूम की, फिर आगे और बात करेंगे। आज के दिन दोस्तों जो वॉल्यूम नजर आई वो 332 लाख शेयर्स की हमको वॉल्यूम देखने को मिली आज के दिन। डिलीवरी परसेंटेज है दोस्तों ऑलमोस्ट 38.56% का, बढ़िया डिलीवरी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज at the end of the day 444.70 जो इसकी एग्जैक्ट क्लोजिंग प्राइस है, कौन सी है, 444.70, वहाँ पर 320 आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स है जो बेसिकली प्लेस्ड है, राइट। तो डिलीवरी आज अच्छी आती हुई नजर आई, वॉल्यूम अच्छी आती हुई नजर आई, क्लोजिंग 444.70 की है, बट तेज़ी क्यों नजर आई? तेज़ी के पीछे का एक वजह था दोस्तों, यूबीएस ने अपना बेसिकली यहाँ पर जो कवरेज है वो इनिशिएट किया और रेटिंग दी बाय की। जी हाँ, सो यूबीएस ने कहा कि आज यूबीएस ने बेसिकली पाँच सौ दस रुपये का टारगेट दिया शेयर पे। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से एनर्जी ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है और अक्रॉस, अ, डायमेंशंस देखने को मिल रहा है, कंपनी का लगातार एबिटा ग्रोथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है और जिस तरीके से रिन्यूएबल वैल्यू चेन रिन्यूएबल, अ, से बिजनेस लिंक्ड है, सो उसका एक बड़ा फ़ायदा कंपनी को मिल सकता है क्योंकि renewable power generation, solar equipment manufacturing, renewable value chain, इन सब का बड़ा फ़ायदा इस कंपनी को मिल सकता है। इसीलिए उनका मानना है कि यहाँ पर स्टॉक जो है वो पाँच सौ दस रुपये का टारगेट उन-, उनके द्वारा दिया गया है। और ऑलमोस्ट दोस्तों वो कंपनी को ट्रेड करता हुआ अभी जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं almost three point three times F Y twenty six of price to book value and eleven point six times of F Y twenty six E V to EBITDA, ये उनका मानना है, राइट। तो इसलिए यहाँ पर जो ब्रोकरेज का व्यू आया, स्पेसिफिकली टारगेट आप देख सकते हैं पाँच सौ दस रुपये पर शेयर का टारगेट जो है वो बेसिकली आज दिया गया है। बट इसके साथ साथ एक और आज खबर निकल कर आई थी जिसमें देखें टाटा पावर ने बेसिकली बैंक ऑफ इंडिया के साथ, अ, टाटा पावर सोलर सिस्टम ने बेसिकली जो बैंक ऑफ इंडिया के साथ यहाँ पर फाइनेंसिंग के लिए करार किया है for EV charging, right. So EV charging station के लिए यहाँ पर आज खबर निकल कर आई कि सो यहाँ पर आप देख सकते हो Tata Power solar system on Friday said it has partnered with Bank of India to facilitate easy financing for rooftop solar installations and establishment of electric vehicle charging stations. तो यहाँ पर आज कंपनी ने देखिए दो चीज़ों के लिए बेसिकली जो करार है वो किया है। और तो बड़ी बात क्या है, बड़ी बात यही है कि जिस तरीके से देखिए गवर्नमेंट ने रूफटॉप सोलर लेकर आई, आई थिंक उसको जिस तरीके से रिस्पांस मिला, सब कंपनी देखने लग गई कि इसको लेकर डेफिनेटली एक बहुत बढ़िया यहाँ पर व्यू बन सकता है और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है बिजनेस की। सो आई थिंक इसको लेकर भी कंपनी ने ये साफ साफ किया है कि कंपनी खुद सोलर इंस्टॉलेशन बेचती है। एंड नो डाउट देखिए यहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया के साथ फाइनेंसिंग का यहाँ पर कंपनी ने, अ, कह सकते हैं पूरा पार्टनरशिप किया है। सो ये एक अच्छी बात है। आई थिंक कंपनी ने साफ साफ एग्रीमेंट भी बता दिया है। बट जो ज़रूरी बात है देखिए टाटा पावर के अंदर स्पेसिफिकली अगर देखा जाए तो यहाँ पर फ्रेश तेज़ी कब होगी? फ्रेश तेज़ी होगी जब चार सौ पैंसठ रुपये के ऊपर निकलेगा शेयर, ठीक है। चार सौ पैंसठ के ऊपर जब निकलेगा तब जाकर तेज़ी हमको देखने को मिलेगी, क्योंकि वो एक रेजिस्टेंस है जो लगातार आपको देखने को मिल रहा है जहाँ पर स्टॉक जो है वो रुकता है और फिर एक फ्रेश सेलिंग आ जाती है। कब कब देखने को मिला है मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। फर्स्ट टाइम इधर, सेकंड टाइम इधर, या राइट यहाँ तक गया, राइट, थर्ड टाइम ऑलमोस्ट इधर था और अब fourth time I think attempt करने की कोशिश करेगा। कितना सक्सेसफुल हो पाता है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ ये है कि चार सौ पचास से चार सौ पैंसठ की जोन इसके लिए ऐसी जोन है जहाँ पर स्टॉक टिक नहीं पाता है, टिक जाता है तो क्रॉस नहीं कर पाता है। आई थिंक वो लेवल अगर क्रॉस कर देता है इस बार तो नो डाउट एक बहुत बढ़िया मूव नजर आएगा। अभी देखने वाली बात है कि कब मूव यहाँ पर क्रॉस कर पाता है, बट लेट्स सी क्या होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.